कि सुभाजीत का कुछ क्वेश्चन एक बाद देख लेते हैं क्या बोलना चाह रहेंगे हाँ सुभाजीत बोलो बेटा सुभाजीत आप बोलें आप हैंड्रेस करके कुछ भी अपना डाउट वहां से बोलेंगे मैं आपके सुनता हूं हेलो सुभाजीत आप कोछ बूलना चाह रहा है आप में डिस्क्रेट कर दिया टाइमिंग सेम रहती टाइमिंग ये एक मॉन्डी में क्लास रहती इसकी एक इविनिक पर रहती सुभाजीत एक बाद लाइटेम लेए रिसका ये बाद दोबारा हिंद्रेस करिया ये बाद इसका लाइब गेम हो जाना चाहिए ना हाँ तो बज़ेत बुलो हाँ वही पूछा था सार ये शाम में 8 बज़े से कितना बज़े तक लास रहता है 9.30, 9 से 9.30 के बिच में रहता है अचा और मॉर्निंग में मॉर्निंग में क्या रहता है टाइम या इसका रहता है यापको मेंसेज करना है, इसका use करना है, जो आपको कोई डाउट ऐसा है जो आप type नहीं कर सकती है, तो आप definitely isका use करो लोक हो चलो आज अब हैसा हमगी लोग है, अपना इससे सtart करते है, energy meter के पार हमें, एक बार मैं आपको थोड़ा सा overall revision क diasya को हमारे energy meter total energy meter बनाने के लिए हमको total 4 mechanism की requirement होती है कॉन-कॉन से mechanism पहला होता है driving mechanism उसके requirement होगी दूसरा होगा rotating mechanism ठीक है तीसरा होगा breaking mechanism और चौथा होगा registering mechanism ठीक है तो driving mechanism के लिए मैंने क्या किया था यहां पर मैंने sunned magnet लगाया है यह जो आपका E-shape का दिख रहा है यह आपका Sunt Magnet है और को कि इसका बना हुआ वह सिलिकॉन स्टील का बना हुआ है जो आपको U-shape का दिख रहा है यह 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 आपका Series Magnet है और Series Magnet पे Current Coil पेस किया चाहिए विदोरूर लिम्ट है और Sunt Magnet के Central Link पे आपकी Potential Coil पेस कि जाए Potential Coil में कितना Voltage होगा Proportional to Supply Voltage Current Coil में कौन से Current होगी Proportional to Load Current और एक चीज और दिखना यह जो मैंने Magnet बनाया है यह वाला मैनेट बनाया है कौन सा मेरा है यह यह मेरा Breaking Magnet है कौन सा मैनेट है यह Breaking Talk जो लगाएगा वह अलाम मैनेट है तो Breaking Magnet है यह आपका Breaking Talk प्रोवाइड करता है यह आपका Breaking Magnet है तो कि Breaking Talk प्रोवाइड करेगा इस विल प्रोवाइड प्रोवाइड ब्रेक लगाने वाला कामाना आपके पार जो चार थंडे बनाके रखे मैने इसको बोलते है आपके रजिस्टरिंग में बनाया है मतलब इसे की वैल्यू जो रिकॉर्ड करनी है तो आपका ऐसा होगा 0000 यहां पर मालोग लिखा होगा आपके बार हैं बताया है उसको अपन पॉइंट बैस यहां पर नोट आउं करने जाए तो चलो आप लोग है ड्राइविं मेकनिजम आप सब्सक्राइब करें जो हमारा पहला मेकनिजम में एनलजी मेंटर को बनाने के लिए वह कौसा है ड्राइविंग मेकनिजम अधर हम ड्राइविं मेकनिजम की का बात करें तो ड्राइविं मेकनिजम के लिए हम कितने मेंगनिट्र यूज करें सी alan 2 हम यहां पर 2 del PHP करने वाल हैं दो हमारे पास जो magnet यूज़ करेंगे driving torque के लिए वो दोनुई magnet हमारे पास क्या होंगे Electromagnet, Electromagnet क्या होता है, core पे winding करके आप उसको magnet करें बिहेव करा रहे हैं उसको हम बोलते हैं Electromagnet, permanent magnet मतलब पर जो हमको naturally craft होता है इसको हम बोलते हैं आपका permanent magnet, लेकिन यहाँ पे permanent magnet नहीं है, यहाँ पे electromagnet, core पे winding करें आप देखी तो यहाँ पे diagram पर यहाँ पर यहाँ पर यह वाइंडिंग करें यह तो आपका cent magnet पर एक यह फिल से core यहाँ पे winding करें तो यह फिक magnet करें काम कर रहा है अपर यह फिल बोले एक्रोबाण करें है, यहाँ पे यहाँ पर ढूनों मैंच पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यह फिल्यक्त्रोमैंच है दोनों मैंडिर्ट आपके पास यहां पेका है कि उन दोनों का नाम मैंने था रखा अचीज और इनका जो सब्सक्राइब ने बताया इनका पॉप आंग जो बना है वह आपका आपमेड बना है वह आपका सिलिकान इस्टिल को बना है इसमें आपको कन्फिज नो हो ना यह आपको किसका बनातेशतित का सबॉन से सब्सक्राइब Administration अले स्थिर्फ की सम्सक्राइब यह वह निकाल है आपके इन फास्क्राइड रहें। अच्छा इन दोन पreteने न मेंने नाम बता हैंने 20 मेले पास ने नाम बता हैं तो देखना मेलो माधा मैपके पास क्या हों सुन मेल अधार umaf纟 है कोंसा चैब पर आपके नहीं है कोंसा को हमेल 20 माथ पर पास क्या है मैंने संगे किसी को कुछ भी डाउट पोच सकता है संत मैंगनेट होगे और दूसरा होगे अपकास यहां पे स्रीज मैंगे अच्छा यह बताओ कि संत मैंगनेट जो था उसका सेफ कैसा था इसका सेफ यहां पर कहता था है उसका यू सेफ भोलेंगे यू क्यों बोलेंगे यू क्यों बोलता हम इसको तो इसको count क्यों इसको उसको बोलता हूं क्या बोलत को इसको कौन सा से बोलेंगे जिसको अपन swiftly embrace कर लेते है êtes था ना तो अपन क्या बोलेंगे reverse सी कोते है यह tootrated auf कह इसको क्या बोलेंगे S seοι बोलता है जोgend रिवर्स जी को लेता है इसका होता है अच्छा संट मेनेट पे कौन सी कोईल लगा जाती है इसमें हम जो कोईल लगाते हैं वो होता है कौन सा के इसमें आपके क्यों लगा जाते हैं माइशने bleach लाइब इस और आपका जो series मैंगनेट है इस सरीज्ज'd मेंगनेट कैंख कौन सी कोई लगा जाथी यहां पर स्रीज मेंट पर करेंच कोई लगा जाथ आगा जाए आपrem कि यहां पर क्लेयर होगे mm बहुत कोशन न रहा क्यों तो हम आंत Recovery समय हैं आपको फॉदा चोटा कमेंट कर देऊ कर यह तो उसमिए टीर रहे ना जीतने भी आपके लेक्षर चूटे हैं उनके सारे PDF अबलेबल हैं सारे के विडिकोडिक्स अबलेबल हैं तो आप उनको देख सकते हो और PDF भी अबलेबल है इनमें से कौन कौन से कौश्चन बन सकते हैं बताता हूं पहला कुश्चन यह कि हमारा जो इलेक्ट्रो मैगनेट है जो आपका इनर्जी मेंटर है उसमें कितने में इलेक्ट्रो मैडैट होते हैं, पहला आपका आंसर होंगा होगा दो., फैन्स वेस्फिशन धुरिशन धने, दूसरा श्या मीटर होगा है लगाए है, C helt कोई स्टेश्ट में क्यों के लिंप लगा जाती ही? इतर लिंप लिंप है हमारे स्प्री नेर्जी में हमारे स्मs मarend 가지 में स्टेश्ट में हमारे स्टेट की कॉमिड़ स्पीज आ कि क्यों वirteen अपम कि साउट की? ठीक है तो सुभाजीत आपको समय में आ रहा कैसे कैसे बनने वाले है यह सारे आपके objective questions जो की exam में बनेंगे चला ठीक है तो यह आपको हो गया driving mechanism second आपना आते हैं कहां पर second आपना आते हैं कहां पर जो second mechanism थे मेरा कौन सा rotating mechanism मेकनिजम आपके पास है वो कौन सा मेकनिजम है रोटेटिंग मेकनिजम आज साध्यू करें किसी कि लिए इस्टर्बंस हो जाए जो तो रोटेटिंग मेकनिजम तो रोटेटिंग मेकनिजम के लिए हम क्या करते हैं एक दिस्क करते हैं जो कि बहुत लाइट वेट अगर जीतना कम वेट होगा तो रोटेट रपाएगा ना तो हम यहां पर लाइट वेट एलुमिनियम की दिस्क यूज करते हैं अलुमिनियम यूज करने का रिजन यही है बेटा क्योंकि कि आपका उसका वेट कम होगा तो उसका एजी रोटेट करपाऊगे तो हम क्या बोलेंगे रोटेटिंग में का रहते हैं अलाइट वेट अलाइट वेट अलाइट वेट अल्यूमेनियम डिस्प कि आलाइट वेट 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 वॉेट व्यूमिन गैजमि को वेुझे zum और रोटेटिंग मेकनिजम और जो रोटेटिंग मेकनिजम है जो रोटेटिंग डिस्क है आपकी अलुमिनियम पी डिस्क है उसको आप बता हो किस सेप में होगी इस इस मनें आपको मौनिक नो बताई है तो वो जो डिस्क होगी उसका सेप कैसा होगा डिस्क का जो सेप होगा वो कैसा होगा सर्कुलर डिस्क होगा यह चीज़ आपको कर लीजेगा अच्छा एक प्रश्चन मुझे तो सर्कुलर क्यों सर्कुलर डिस्क ही क्यों अगर कोई पूंचे आप तो क्या बोलोगे सर्कुलर डिस्क ही क्यों करें यह बताओ मुझे सब्सक्राइब लोग गाड़ी के चके सर्कुलर क्यों होते हैं रेक्टेंगल बना दू तो जार टॉक लेगे क्या आपको खटक की आवाज करेगा स्मूथ रहेगा क्या हम हमेसा क्या चाहते हैं कभी अगर हम एलेक्ट्रिक रहेगे तो हम को बचने के लिए क्लिए क्लिए स्वार पैजस्सी दूर रहते हैं तो उसके लिए प्रकुलर डिस्क लेगे हम क्या लगते हैं पर सब्सक्राइब जाता हो रहाएगा अगर ज्यादा रिस्टर्विंस होगा अब यह लाग कि थोड़ा दूर है उन लोग दीजे वाले थोड़ा पास में आएगे तो क्लास को आफ करें जैसा को लोगत मतलब चलों ठीक है ब्लैक्रोंड बूजिक चलगा है तो यह आपका होगया सेकंड मेकनिसम रोटेटी मेकन कर दीजे आि लेकिन ब्रेटी में कंट्रों टॉलिंघ्या सब्सक्राइब जैसे आप गाड़ी चला रहे वह सामने को यहां बड़ी रोफिद होगे। आप गाड़ी को slow करोगे ना। वैसे डिस्क है यहाँ पर तो डिस्क आपकी चल रही चल रही चल रही चल रही अचाना से लोड कम हो गया वह जो स्लो होगा ना कि बंदू तो पर हमारे सा टाप होता है और सब्सक्राइब करने पर सब्सक्राइब करें अपर आपके डोर भी तो पेड़े लेकिन यहां पें क्या होगा आपके पास कि हमारे स्कोल रोकता है कि हम क्रeき तो थाड यहां पर पास अ में पास अब्रेकिंग क्या रिखर ब्रेकिंग माइचर के तुर ना पर अगर आधे पर पास अ पिर में तेर अगर हम यहांपे ब्रेकिंग माइचर की बात करें तो braking mechanism के लिए हम क्या बोलेंगे कि आपका जो हमारा energy meter है इसमें braking torque को लगाने के लिए braking mechanism प्रवाइड करने के लिए हम यहां पे एक magnet यूज़ करते हैं लिकिन वो magnet काईसा होगा वो magnet आपका एलेक्ट्रो मैंट ना होगा था इसमें और एक्नेट होता है जो की होता है जो की ब्रेकिंग प्रवाइड के लिए लगाए जाता है उसका सेव क्या होगा यू सेफ आउंगा दो लिखना आप लोग के हमाँ शार ट्रीम थांत ग्यूरा टेखे हेव्धोर्ट। दो hop वर्म थांत विलिकर टार्थांत तो to a permanent magnet is used to provide breaking torque breaking torque to a permanent magnet is used to provide a अच्छा एक बात और ब्रेकिंग टॉर्क का लगना की स्फिट अब एक क्षुण यहां पर बनता है कि ब्रेकिंग्टक कैसे लगी ब्रेकिंग टॉक लगने की वैसे हमारा यहां पर धेख दमीड वाहन देना की जिस यहां पर ग्रीव क्लर से बनाऊ यह आपका इस पिंडल से इस पिंडल से इनके बीच के जो दूरी होती है वो होती है कितनी आर इनके पीच के दूरी होगी क्यों यह वो, अब एक बात धान देना, अब यहां पर हमारा जो ब्रेकिंग का लगाता है हमारा जो यह ब्रेकिंग मेंगेंट है डिस्क पर ऐसा ब्रेकिंग टाप प्रोवैड रगता है, कैसे लगे समझना ऐसा लगाएगा जब कभी भी आर की व तो अगर मतलब ब्रेटिंग मेगनेट को हम इस प्रीड दूर के आइसरे न्हुरी बढ़ेगी अगर अर बढ़ेगा तो उससे हमारा क्या होगा यहां पर जो हमारी डिस्क है उसकी स्पीड क्या हो जाएगी कब हो जाएगी क्योंकि हमारा यहां पर एक रिलेशन होता है हमारे ब्रेकिंग टॉर्क के लिएक रिलेशन होता है तो जैसे से मेरा आर बढ़ेगा स्पीड मेरे पास यहां पर क्या होगी कम होगी सब कोई बात क्लियर होगे यह पंडित को क्लियर होगे अच्छा बात मुझे और बताना सब्सक्राइब लोग एक कुर्शन है एक कुर्शन यह है कि आपने ब्रेकिंग कि सुभजीत क्या क्लियर नहीं बढ़ा कि सुभजीत क्या डाउट है बिल्कुल खुलके डाउट कुछ हुआ अगर यह बता रहा हुए कि जो ब्रेकिंग मैगनेट है इसकी पोजिशन और इसको इधर तरफ ले जाए ठीक है अगर हम इसको इधर तरफ ले जाए तो हमारे स्पीट करें था ले डिंखर रहे हैं अटीक है तो हम यहीं बोलना चाहिए रहा है कि जब कभी कि भी ब्रेकिंग मैगनेट यह जो रेकिंगे मैगनेट फोता आर बढ़ेगा इसकी स्पीड बढ़ेगी आर के बढ़ने स्पीड कमोगी तरसे आर और आर आपस में यहां पर क्यों हो रहा है उसके लिए आपको ड्राइविंग टॉर्ट का ट्रेविशन पता होना चलिए तो अभी मांगे डिसक्स करूंगा बस अब यहां पर जन्रल वेम रहे हैं यहां पर दो क्या़ होगा इसकी आहां रहा हे खोग है और आप्ष में है कि यहां पर सब्सक्राइब कि अंश Еभरेगा इस आपने ब्रेकिंग मैंबें डीथि उस और ऑन्टेयर नहीं करेंगा है औऱHaar में को आपको अखेट रोड कुल मुं या पोफी अपना है और Kash Kobe Oops आपकी घर पर जो लट हो बढ़ा दिया आप अचनक से जब लोड बढ़ा Pero तो डिस्क की स्पीड क्या होनी चाहिए गड 70 अपने आपने अपने घर का लोड बढ़ाया आपने एक फेन से दर्फ फेन चालू कर गी तो घर का लोड बढ़ा घर के लोड बढ़ने की वज़े से बढ़ेगी तो आर्खिवल यहां पे क्या होगी बतलब जो ब्रेकिंग मेहर्ण पास में आगेजा जब लोड बढ़ेगा आपका ब्रेकिंग मेगरेंट के पास आएगा और जब लोड कम होगा घर का तो वह आपका इस पिड़न से पाहर जाएगा, इस पिड़न से दूर जाएगा, अब क्लियर हुआ बेटा, इन में question की variety समझो है, यह concept समझ में आगे जो मत बता है, question यह नहीं बने, question बहुत confuse करके बनते हैं, आप तो बहुत छोटी ची में confuse हो रही है, अभी तो question यहां पर में बनने वाला ह जो मैं आपनों से पूछने वालो, आप सब लो तयान question कहां से करने के लिए, आप सब लो तयान question कहां से करने के लिए, चलो, question यह है मेरा, कि breaking magnet की position को ऐसे adjust किया गया है, कि breaking magnet की position को ऐसे adjust किया गया है, कि breaking magnet का edge, disc की edge की तरफ move कर रहा है, तो disc की speed क्या होगा है, फिस कोशन repeat करो, फिस कोशन repeat करो, बिल्कुल, slow, पंकाचली mistake कर दिया आप लोगे, इस टेक कर दिया, फिर रिपीट करों कोशन को बनना है, सब लोगे question को बनना, question में यह बोला गया है, breaking magnet की position को ऐसे adjust किया गया है, कि breaking magnet का edge, edge मतलब किनारा, breaking magnet का edge is moving towards the edge of aluminium disc, तो मतलब टहने का मतलब यह है, कि इसको हमने ऐसा move किया है, breaking magnet को, कि जो हमारा यह वाला edge जो किनारा है, वो इसकी edge की तरफ ट्रबल कर दा, मतलब r की value बढ़ेगी, जब r की value बढ़ेगी, तो speed क्या होगी यहां पे slow हो जाए, कम हो जाए, ठीक है ना, तो इसको सम्नोट का लीजेखना है, आपको भी आपको, एक point लीखेगा, लीखेगा, इस, पोजीशन ओफ, ब्रेकिंग मैंजनेट, इस पोजीशन ओफ, ब्रेकिंग मैंजनेट, इस अज़ेश्टेड, in such a way, यह कोशन बन चुका है ना, जो मैंने कोशन आप लोगों से, in such a way, that, as of, as of, breaking मैंजनेट, as of breaking मैंजनेट, as of breaking मैंजनेट, as of breaking मैंजनेट, is moving towards, as of breaking मैंजनेट, is moving towards, as of, as of aluminum disc, अगर ऐसा question पूछा गया है तो इसका मतलब तो यही हुआना कि आपका आर की value बढ़ रही है, इसका मतलब तो यहीं हुआना कि आर की value यहाँ पर बढ़ रही है, इसका मतलब यहीं हुआ कि आपके पास यहां पे स्पीड यहां पे क्या हुई होगी है कम हुई होगी इस प्रीड विल डिक्रीज इस पीड ओफ देश्ट विल डिक्रीज इसे बहुत साइब कोसं बगते हैं तो आपको त्यार रहीएगा बस लेंग्वेज का खेल रहता है इसमें इतना सान में आया ज्यत्री मैंने के तक देखें हैं तो ब्रेकिंग टॉक्सर्ण बनेगा उसमें स्रिफ लेंग्वेज का खेल रहे हैं आपको कोर्स्टन के लेंग्वेज में ऐसा कंफ्यूज का नहीं कुछिस की जाती है कि आप कंफ्यूज हो कि आर बढ़ेगा या घटेगा तो आप आंतर वैसे गलात पर दोगे तो उनका एम भी रहता कि आपसे कोश्ण वर्दा ही स्पीड डिक्रीज होगी तो फास्ट कैसे हो जाएगा पंकर ने कहां सही बोला था अभी नम समझे में समझे नहीं है मैं रोग क्या बोलना चाहाँ आप विक्तिर आपने कॉस्टन मार्क लगा है वो समय में नहीं है आप लोग हैंडड़ेस करल लो आप लोग हैंड़ेस कर लोग आप अचन्राथ चल्ड़ अक्र्सटनली बाली बात नहीं है आप अब यह विस्टन्स किसने बोल तो और भूडिया अच्छा पार्ट है साब को सिंदे लिए नहीं अभी न वो रिजिस्टेंस नहीं वो डिस्टेंस है अगर बढ़ेगा तो इन्वर्सिल पोर्शनल नहीं है इन्वर्सिल पोर्शनल है मतलब एक बढ़े दुसरा घटेगा जैसे आप लोग का सोना और आपका सब्सक्राइब का सब्सक्राइब dif सब्सक्राइब एक के बढ़ने दूसरा कम हो ना उसको बोलते हैं इनवर्सरी पॉर्स है ना आपको आपको सब्सक्राइब कर वहाँ है कोई नो चलो यह हमने तीन मेकनिजम तो पढ़ लिए एक लास्ट मेकनिजम हमारे पास यहां पर बचा हुआ है हमारे पास एक मेकनिजम और बचाउ उसको दो पर करें हमारा इमेंटर के रिकार्ड करने के लिए आपके पास यहां पर कुछ मेकैनिजम प्रोवाइड किया जाएगा उसका नाम क्यों प्रोटेस्ट में सब्सक्राइब तन्नेवाले तो हमारा फोर्स मेकैनिजम ए उसको कुछ डाउट आया तो बहुत जल्दी डाउट आए मैं देखता हूं किसका डाउट के गलत प्रेंपे डाउट आए अगर लोड घर का जीरो हो गया मतलब शाव लाइट फैन आफ कर दिया तो डिस्क का स्पीड जीरो होना चाहिए उस टाइम ब्रेकिंग मैंगेट का स्टेटस क्या होगा उस टाइस में आपके पास अपनी जैसे आपना यहां पर इनिसे वेल्य होगी यहां तक यहां तक आ सकता होगा हो तो यहां तक आ जाए लोगा मतलब पूरा पास में आचुका है जब पूरा पास में आचुका है मतलब र की वेल्य हां पर क्या हो गई कम अचाई सोरी सोरी मतलब यह इधर आज़या मतलब ब्रेकिंग कण ज्यादा लगा रहा है इस वाई सी सब्सक्रीड जीरो मतलब यह दूर आजाए लिए तो यहां पे आरा क्या मोलना जा रहु हम है जो यहां पर इस इंसल प्रिशिंट को जीरो जीरो करना Marketing क्या कहितना हूँ है तो आपका यहां पे यहां प्र जाये जिंदीज ब्रेकिंग मैंगनेट काम तो है ब्रेकिंग करना तो वो जो ब्रेक का रेंगा ब्रेक काम जल्दी ना है यान्थ ना ने ने ब्रेक की बात नहीं ब्रेकिंग तॉक अपना ब्रेक लगा रहा है लेकिन एक बात ये समझो आपके कहने के मतलब क्वेस्ट जाप समुन आपको को मैं थासब मॉडिफाय करता हूं कि हमारी गाड़ी हमने गाड़ी बंद दी है फिर महां ब्रेकिंग कर्द कैसे लगाएंगा अधने जब गाड़ी बंद कर दी तो आपने गाड़ी इस द्रहे ठीरी होगी ना आपने लोड़ बंद कर दे तो आपके जब आपने घर के सारी लोड बंद किये हैं उस case में घर में जो current coil है उसमें current 0 होगी जो जब उसमें केरेंट जीरो होती तो जो ड्राइविंग टॉर्क होगा हमारे दश्क पर लगए जब जीरो वही हो गया तो रोगढेंगे का ब्रेकिंग लगाने, ब्रेकिंग कहीं पर रहे लगा, बीच में रहे, संटर पर रहे, कहीं पर भी रहे, उससे कोई फर्क नहीं पढ़ेगा, क्योंकि आपके डिस्क पर ड्राइविंग टॉच ही लगा, याशा आपकी गारी खड़ी हुई है, आप उसको ब्रेक लगाओ गा ह करां यह को डिस्ट को करने वाला काम किस्का है आपके टारा जब टारी टॉर का G20 का आ अज ह्ञाइव है प्राइब दो ऐसी क्लास रहती है तो मज़ा आती है तब है तो रेटिंग आएगी इस तरह के डाउट आपको पूछोंगे तो मुझे भी इंट्रेस्ट आता पढ़ाने में अगर आप चुपचा आप नोट करोगे तो उतना इंट्रेस्ट मुझे भी निया तो आपको थ्वा हमारे पास फूर्थ मेकनिजम है वह कौन सा है तो रजेश्ट्री मेकनिजम के लिए मैं क्या करता हूं कि जैसे माल लीजे यह मेरे पास यहां पर आपका इस टाइप का कुछ मेकनिजम होता है यहां पे कुछ मेकनिजम होता है है यहां पिर पर यहां पर लीज मेकनिजम होता है याप कुछ बाक्स बने रहे हैं के calculated जैसे यहां पर 1 है और एक यहां पर उपर भी होगा इस जब का जैसे यहां पर 1 लिखा हुगा ना तो यहां पर उपर 0 फिर यहां पर क्या होगा 2 3 4 5 6 7 8 9 और यह सब आपसमें connected होगे एक gear की तरह किसकी तरह connect होगे एक gear की तरह यह एक यह वन से टू फो से थ्री ना इन के बाद क्या connect होगा अगें जी रों तो यह आपको दीशना की बने होगे बब्र टाइप के इसको हम बोलते हैं जो मेकानिश्म में लगाते ना वैसे जैसे यहां पर जीडू है जीरू बाद यहां पर इसके ऊपर क्या होगा इसके ऊपर क्या होगा यहां पर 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 इसको मैं क्या बोलते है train of reduction gear जैसे से आपका मालोग लोड बढ़ा तो यह 1 से 2 होगा तो गियर दीजर बढ़ता जाएगा इस टाइप क्या बोलेंगी इसका नाम क्या होता है रजिस्टि मेकानिजम कुछ एक काउंसल लाता है क्या बोलोगी train of reduction gear is used आपको बोलें आपके क्या होता है क्या बोलते है train of reduction gear is used for आपको रजिस्टिरिंग था एनरजी कंजीम्ट इन यूनित्स यहां पे watt आप सेकेंड में energy consume नीं करता है और रीड नी करता है किसमें जो करता आपका यूनिट में Energy consumed in units Units का मतलब क्या होना है? एक यूनट मतलब कितना होता है? याद अपना वन यूनिट अथ होता है कितना 1 किलोवाट पर पर और एक पर दिक है? मतलब आपका एक यूनिट का बिल कितना है वाजब क्या होगा आपकी घर पे मांदो सौ बाट के बलव है आप अपने घर पे 10 बलब चलो करदो सौसव वाट के ठीटना हो जाएगा थाउदन वाट थाउदन वाट को आप जो दस बलब है तो आपको एक लिए रोग जाओ कि एक उनिट इतना किलो होता है कितिया नजी होती एक उनिट मतलब कि जैसे आपके घर पे सॉसर वाट के बल्ब है तो आप 10 बल्ब को अन कर लूँ ठीक है और उन 10 बल्ब को आप एक घंटे तक अपरेट करो अगर आप उनको एक घंटे तक तो उससे क्या होगा आपका एक उनिट कर बिलाए तो अस्सरी मैं आपको और बदा आपको आपके जो बल्ब है आपके जो बल्ब है आज की रिट पे कहुत्ते वाट जाते हैं सब LED वाले बल्ब है जो पहले आपके पास बल्ब होते है तो कौन से होते थे थे तो वो incandescent ब आपके जो कौन से बल बागया है LED LED कितने वट के होते है चार वाट पांच वाट नहीं यार अगर आपको लुमें का कम्पेरिजन करना हूँ अगर आपको पाँच वाट का LED भी लाइब दे सकता है, आठ वाट बहुत बढ़ा लाइब होगे है, तिसमें आपके रूम पर लगा है, आपको एट वाट का है, अगर छोटे से रूम पर लगाना तो 5 वाट इस अफिसेंट, तो बताब 20 टाइमस वाट इस सेविंग है, आपके LED में 20 इस के डिगरी मारते है, लाइट्स इनर्जी सेफिसेंट माने जाते हैं, हाना, CFL भी आपके एनर्जी एफिसेंट माने जाते हैं, लेकिन मुझे यह बताओ, आप तो देखते हो गया, हाना, कि आजकल आप सभी लोग देखते होगे, टीवी वागर पे, हर जगे LED का ही, एक एक टाइम था, जब हम कौन से ब्यूद करते थे, इनकेंडेसेंट, उस टाइम पे हमको बोला गये कि आप CFL यूज करो, हम CFL में आगे, CFL में आएंगे तो हम LED में क्यों बुला जा रहा है, अरे लाइफ जादा है LED की, तो उससे बाकिलों को क्या प्रॉल्म है, पावर अगर लाइफ की बात है, यह तो आप लोग की प्रॉल्म है ना, लाइफ तो एक चीज में आपको और बता देता हूं, कि LED बल्ब आज की रेट में सस्ते हो गया है, लेकिन जब इंको इंको इंट्रडूस थे, अगर बहुत महेंगे थे, यह बात आपको किसी को याद है क्य और उसी टाइम पे CFL 50 रुपय का जाता था, तब भी उसी टाइम पे किसको वहाँ पे LED लेम को प्रमोट के जा रहा था, क्यों, CFL को क्यों ने, अरे बता मुझे efficiency लाइफ से क्या मतलब करना, आपको कोई चीज आपको 50 रुपय की मिल दे, कोई चीज 30 रुपय की मिल दे, तो आप 300 को सेलेक्ट करो, सब लोग आपको 300 का सेलेक्ट नहीं की क्यों बोल दे, क्योंकि आपका जो CFL था, क्योंकि आपका जो CFL था, वो energy efficient तो है, बट वो environmentally efficient नहीं है, वो environment में pollution प्रोवाइड होता है, उसमें mercury होता है, क्या उसमें mercury होता है, जो कि poisonous in nature होता है, ठीक है, और उससे CFL की वज़े से, आपके पास क्या होता है, साथ में क्या मिले है आपको यहाँ पे, ultra wallet race हो मिलती है, जो कि LED पर नहीं मिलती है, अल्ट्रा wallet race से क्या होगा, आपके पास, skin cancer, बाद एक पर टकला हो गया हो, यह सब problem आज मती है, ठीक है, तो यह सारे चीज़ समझ में आ गई है कि अपन इनवारोमेंट को अज़ाख रूट नहीं कर सकते हैं, और इस बज़े से CFL के LED भी बैल लगा दियागी, जितने भी कम्पनी हैं, उन्सकों बोलाए कि आप अपने आपको LED को सिफ्ट कल लो, अगर आप CFL बना के बेचते भी हो तो बेच हो लेकि आप electricity bill को पीछे पलटा के देखना, उसमें LED का आप देखने हो भी जाएगा, आप electricity bill को पलटा के देखना, वहाँ पे LED है, उसके बल्ग के फायदे का बाद जुरू बदाएगा, एडवार्टिंग दुरू दिखाएगा, तो कि government का पूरा फोकस है कि सभी लोग को CFL से कहा लेक्या आना है, आपके LED पे मुव करना है, इस वजए से government subsidy प्रोवाइड करते कि इनको, जो की LED कंपनी जो बना रहे हैं, जो भी company LED के बल बना रहे हैं, उनको subsidy प्रोवाइड के देखने कि चलो, आप लोग को ज्यादा मैं जानना पड़े, तो आप कम सस्तेम बना हो, आप हाई, I'm so happy, कौन भाई ये मुसे बहुत ज़्यादा happy होगे, just a second, कोई मुसे बहुत ज़्यादा happy होगे, मैं देख रहता हूँ कौन भाई ये, ऐसे ऐसे, लोग आ जाते हैं, इने, चलो, तो ये आपका यहाँ प्रोग रहे हैं, सर हमारे बिल के पीछे तो कुछ नहीं निखा, आपकर बिल के बिछे दीन निखा, क्योंकि वो हरे गवर्मेंट के अलगै-उलग वह होगा, हमारी गॉर्मेंट को जयादा ही फोकस करती है, हम लोग के बिल प्रे तो, मतलब, पीछे साइब यह पूरोए ये रिखा है, हमार तो रहता है। ठीक है। चलो। इवर हमारे यहां यह की होता है। जिसे आप कही पर रहते हैं। जहां पर डिल जमा करते हैं। इनके सामने गवर्मेंट वाले कुछ एंप्लोई लोग रहते हैं। वह LED के बल्व लेके बढ़ते हैं। विच स्टेट सर। मैं मत्य प्रदेश कहा हूँ आप सुभजीत। आप कहा से हूँ। पोल काता हूं का। वेस्ट बंगॉल। चलो ठीक है। वेस्ट बंगॉल के और भी लोग हैं। साथ दूसरे बैचे में। चलो आज ओ इधर पर। अपन इसकी वर्टन के फोकस करेंगा। कि आपका जो ड्राइविं तॉर्क लगा इसमें वह कैसे लग रहा है। इसके बार मतलब बात करें। यह तो अपना कंस्ट्रक्शन पूर तुरेसाइड अपरें के हमारा कैसे यहां पर कामेंकट हुर आज हमारे पास अनेलजीर के कॉएल दू तरफ वह था हुक्त में बताया था एक हंयंक ओंचार कोईल एक कोचिछ नटी क सिअ देस्टर कर ऐ queste पॉटेसिल कोईलों पे जो बूल्टेज होगा वो कौन से बोल्टेज होगा वो कौन जो पॉटेशिल कोईलों चैनल के पाश जब नदेजों के बरबर्ब्र्म सब्सक्राइब इसमें मुझे कोई प्रॉलम यहां पर नहीं है अच्छा जब ऐसा कुछ है तो मुझे आप सभी लोग यह बताओ कि क्या आपके potential coil पर कुछ current flow नहीं होगी तो क्या potential current flow नहीं होगी क्या बिल्कुल होगी सर्थ तापके potential coil पर एक current flow होगी इस मुदम है IPC हाई हा ना समझे मैं क्या बोले मैंने potential diagram को देख आपको आपके potential coil है potential coil में कौन सा potential है जो की supply का potential है आप इसमें कुछ current भी तो इसमें जब potential भी बोल्टेज कुछ current तो क्यों होगी इस बिल्कुल current flow होगी तो यहां पर जो current flow होगी यहां पर कुछ number of turns भी होगी तो यहां पर होने क्या वाला है यहां पर होने क्या वाला है कि इस IPC की वज़े से क्योंकि आपके पास क्या create होगा एक MMF क्रियेट होगा यहां पर क्या create होगा एक MMF क्रियेट होगा एक MMF क्रियेट होगा और उसकी value बताए तो कितना हो जाएगा N1 मालो अगर number of turns कितने हां पर N1 है यहां पर number of turns और आपके पास यहां पर जो एमने प्रेट हो जाएगा वह एक तो कि आपके पास यहां पर जो और आपके पास यहां पर पूर का ऐसा सिलिकॉन स्टील का है तो उसका कुछ रिलेक्टेंस भी होगा तो आपको पता है कि आपके कोर पे आपके जो संद मेगनेट का जो पूर है उस पे एक फ्लक्स सेट अप हो जाएगा एक फ्लक्स कितना होगा 5 PC अपके पास यहां पर फ्लक्स कर रिकरेट हो जाएगा जिसका वैल्यू कंए फ्लक्स वहाँ जहिएक हो जो इस पिस का पास यहां प्लक्स खेड हो गया 5 PC अथि मुझे यह सभी लोग बताओ कि यहां प्लप्लाय थी वह AC थी यह BC थी जो flux यहां पर create होगा, वो भी कैसा रहा होगा, time-varying flux यहां पर create होगा, क्या सब किसनी बात create हो, जितना मैंने भी आपको बताया, potential coil में कौन सा आपने voltage लगाया है, आपके potentiality का क्यों टेक है, supply voltage, उसके वैसे कुछ current यहीं होगी, IPC, जो number of turns current से जाएगी तो आपके एक MF3 होगा, और MF3 होने की वैसे आपके जो core है, जो center magnet का core है, उस पे plus भी create हो जाएगा, 5 PC, अब जो यहाँ पे 5 PCO कैसा ने चाहिए आपर टाइम बिरिंग में चाहिए तो जो डिस्क यहाँ पे है जो आपकी यहाँ पे क्या है इस नहीं है जो आपकी किस्ते लिंक करते हैं जो आपकी ट्मेंळ ट्रिंग होगा में चाहिए तो आपका ग्रेल सबूप्स हो एक पी इंडूस दिमेंफ हो गया है अब देखना डिस्क पे हमारे पास जो आपके अलोबिनम की डिस्क को घूमना है उस पे एक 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 रियक्टर भी होगा उसकी वजह से इसमें कुछ करेंट भी फ्लो होगी और जो करेंट वहां पे फ्लो हो इसमें क्या बोलता हूं यहां के कौंसी करेंट नाम देता हूं मुसकर क्या आई-ई-प मतलब वह ऐसी करेंट है जो की करेंट मतलब आई-ई-प मतलब की पोटेंशल कोई इसके रिस्पॉंतिर मतलब यह आपके पास डिश्क पे ईबई जनरेट हुआ है वह किसकी वजह से चैनरेट हुआ यह आपकर पोटेंशियल कोईट के वॉल्टीज क वैसे आपका जनरेट हुआ किया ये सब को याता ख confessor नहीं है क्या आप जितना इत्ना पोई आ दो अ नहीं है एक बाद मुझे और बता नहें कि कि घर के सारे हैं रोड बंद गरदीven है तो पोटेंसियल को गुटेज है टाज कर बाई सेंहां कि परत नहीं पड़ने वाला भाई क्योंकि भाई पोटेंशियल कोईल पास कौन सब वोल्टेज है supply जो कि आपके तावर में जो वोल्टेज है उनमें जो वोल्टेज है वही वोल्टेज आ रहा है मतलब यहां पे तो कोई चेंज होने का परामेंटर बनता ही नहीं आपका VS fix है आपका IPC fix है N1 fix है IPC 5PC fix है EP fix है और IEP fix है इनमेंसे कोई भी चीज होने वाली है क्या कोई भी चीज चेंज नहीं होने वाली क्योंकि supply voltage ही नहीं होना ना कभी चेंज होगा होगा कितना होगा 220-219 हो जाएगा 219-220 हो जाएगा थोड़ा बत माइनर चेंज हो उसको में आपके नेगलेट कर सकते ह ह्यां कि हमारे करेंट क्य osob recording इस एक हमपे चैकल हो रही हो रही है हमारे कररेंट वहील जो Savoy啊 हरते शारे लोड बंद करें आपनों जीरो है जादा अपर क्या इसमें करेंट को सुने कितने टर्स आप पास यहां पर क्या होने वाल के पास यहां पर आपपास एक्क्या होगा बीच हो गां मिसक्तका इंडे द्सकाट सिंट्रेंग करें हैं कि lass हुर। कि दो इंडेरन नंबर फ्रण त करेंगा इंडेरली आपका जो जो series magnet है इसका भी एक reluctance होगा, अगर reluctance होगा इसका भी एक क्या होजएगा आपके पास यहां पर, flux create हो जाएगा, flux कितना create होगा आपके पास यहां पर? वो होगा आपके 5cc और 5cc की value क्या होगी? mf upon reluctance, किसका reluctance? Series magnet हो जो नीचे लगा हुआ है ना? यह 5cc आ गया और इस 5cc तो इजरे भूट रहे है आपका जो current है वो कैसा है ताइम वेरिक current है उस पाद MS भी टाइम वेरिंग नहीं पाद तो फ्लॉक्स क्या पाद हो फ्लॉक्स भी टाइम वेरिंग है तो जब फ्लॉक्स आपना पास complete करेगा तो आप मुझे बताओ कि क्या य एक EMF induced होगा आपके डिस्क पे अगें जाओग एक EMF induced होगा दैट विल बी ओर वाट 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 इसी मतलब क्या आपके current कोईल की वज़े से डिस्क पे एक अब क्योंकि इक रियक्ते होगा उसकी वज़े से एक यहां पे current flow होगी जिसको बोलुगा मैं eddy current हो जागी विरुपास यहां पर क्या IEC मतलब eddy current induced in the disk due to current point IEC मतलब क्या IEP मतलब eddy current induced in the disk due to current point IEP मतलब क्या eddy current induced in the disk due to potential point सबको यहां तक कहानी clear हुई अब होता क्या है समझना अब होता क्या है समझना जैसे कि आपके induction motor में होता है कि आपका एक coil का flux या आपके पहले वाली कोईल का flux आपके एक कोईल का flux दूसरे कोईल के induced eddy current से interlink करेगा और हमको एक तुर्क प्रॉवाइड करेगा जिसको महतने क्या TD1 एक हमको तुर्क को प्रॉइड करेगा TD1 similarly हमारे दूसरे कोईल का एड़ी करेंड और पहले वाले कोईल का हमारा यहां पे कहें कि अब्ब्रक्स आपस में इंटरीक करेंगे और एक दूसरा के टी डी तू जो की दोनों क्या लगते आप पे अपोजिट डिरेक्शन में लगते हैं यह हमको तो उफ्रोड करने आपके पोटेंचियल क्वाईल कि वजह से जो फ्लक्स क्रेट हुआ है 5pc potential coil का flux किससे interlink करेगा यह आपके disk पेड़ एड़ी करेंट ही और जो कि current coil की वज़े से एड़ी करेंट आई थी उससे interlink करके मुझे ताप कोईट करेगा similarly current coil का flux किससे interact करेगा यह आपके एक एड़ी करेंट से interact करेगा वो जो एड़ी करेंट हो कौनसे एड़ी करेंट होगी जो की potential coil के विज़े से आई है इनको अब दो ही टॉर्क यहां पर लग रहे हैं अब दोनों टॉर्क की डारेक्शन यहां पर क्या होगी अपोजिट होगी अब पोजिट होगी मतलब कैसे मालब आपका टीडी वन अगर ऐसा लग रहा है इस टारेसर में लग रहा है तो टीडी टूर अपोजिक डारेसर में लगेगा और इसी रिजन की वज़े से जो हमारा डिस्क था उसका जो सेफ़ाव कैसा था शर्कुलर था क्योंकि अब इसमें हम को बहुत बहुत आसानी मिलगी क्यों क् अब इसको दो टारेसर में लग रहें तो डिस्क इधर गूमेगी और इसको इधर गूमाएगा मतला आपको यूनी डैस्नल टॉक मिल जाएगा क्यों मिल जाएगा क्यों आपने डिस्क की जो सेफ दिया और इस चर्कुलर सेफ नहीं होता तो बहुत प्रॉल्म जाती है अग तो इस तरह के इस तरह से हमारे डिस्क पर करता है यहां पर ड्राइविं टॉक लगता है क्या सब कोई पॉइंट क्लियर है हमारा वर्थी कैसा है हमारे पास दो तरह के टॉक लग रहे हैं तो पीछी रिजन कौन पहुं सा है चीछी पीफी और आईविफी की दूटी पिछी रिजन कौन कहुं सा है पाईविंस यज़ी और यह डोनों अब आपस में इंटरेट करेंगे और दो तरह के ट्रॉक निकानेगे दोनों निकी टॉर्क आपके डिस्पे अपोडर सिंप्ल क्लियर हुआ सब भी लोग बताओ तो आज की class लिए अतना ही रखते है तो कल की जो class होगी कल अपने class morning पे होगी कितने बज़ए 8 एम पे कल अपन morning पे 8 एम पे class रखेंगे और इसी को बनटी बूखने ठीक है सुबहीत आप मॉर्निंग पे अवेलेबल रहोगी 8 a.m.. पे अवेलेबल रहोगी ट्राया करेंगो रिकॉरिंग पे रहेगी और पीडेपल अवेलेबल रहे हैं और आप टेरेग्राम चेला की जाना की जाएगा जो भी आपके ड्राउड सो पेरिग्राम के अले में पूसर को चलो मिलते हैं कल की क्लास पर मॉर्णिंग 8 एम सबी लोग आप लोग रेडियो देएगा बाइबाइबाइब टेक केर गुड़ देव क्या झाप बाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइम rए में खर्डोग एमरे लोग रेप़ देएशना, वालो मिलते हैं कि यहose Vice- succeeds.